नमस्कार दोस्तों, साहित्य समाधान के मंच से मैं डॉक्टर रीता गौड़ आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ। दोस्तों, पिछले दो सत्रों से हम राघव करुणो रस, जो एक बहुत ही महत्वपूर्ण ललित निबंध है श्री कुबेरनाथ राय के द्वारा रचित, उस पर बात कर रहे हैं। कल हमने काफी, पिछले सत्र में हमने काफी गहराई से उन महत्वपूर्ण शब्दों को समझा था जो इस निबंध की विषय वस्तु का केंद्र है, आधार है। उम्मीद करती हूँ कि ये पूरी विषय वस्तु आपको हृदयंगम हो गई होगी। फिर भी आज के सत्र में हम सबसे पहले चर्चा करेंगे इसके मुख्य बिंदुओं की, इस पूरे निबंध के महत्वपूर्ण बिंदुओं की, ताकि एक बार फिर से दोहरान हो जाए और उसके बाद इस पर आधारित प्रश्नों की। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सत्र। सबसे पहला बिंदु जो हमने इस निबंध में जाना था दोस्तों, वो क्या था? नए साहित्य में करुण रस निर्वासन के रूप में अभिव्यक्त हुआ है तथा आज यह साहित्य का स्थायी भाव बन गया है। निबंध के प्रारंभ में ही निबंधकार श्री कुबेरनाथ राय ने अपना ये विचार व्यक्त किया है, यहीं से निबंध की शुरुआत होती है। तो वो कहते हैं कि निर्वासन पुराने समय में करुण रस की अभिव्यक्ति भिन्न वेदनाओं की, भिन्न प्रकार की पीड़ाओं की अभिव्यक्ति के माध्यम से होती थी, लेकिन आज के साहित्य का यदि हम आकलन करें, मूल्यांकन करें, गहराई से उसे देखें, तो हम, हमें ज्ञात होता है कि निर्वासन की पीड़ा ही करुण रस की अभिव्यक्ति का माध्यम बन गई है आज के साहित्य में। इसलिए लेखक अपना मत व्यक्त करते हैं कि आज यह साहित्य का स्थायी भाव बन गया है। वैसे करुण रस का स्थायी भाव क्या है? शोक। लेकिन लेखक कह रहे हैं कि ऐसा लगता है मानो करुण रस का स्थायी भाव आज के संदर्भ में, साहित्य के संदर्भ में निर्वासन करुण रस का स्थायी भाव बन गया है। ध्यान रखेंगे, प्रश्न पूछा जा सकता है कि कुबेरनाथ राय के अनुसार आज के साहित्य में करुण रस का स्थायी भाव क्या है, तो आप कहेंगे निर्वासन। और पुराने समय में करुण रस का स्थायी भाव था शोक। ये मान्य कथन नहीं है, ये केवल लेखक का अपना विचार है, इस बात पर ध्यान रखें। कहीं ऐसा ना हो कि प्रश्न पत्र में पूछा जाए करुण रस का स्थायी भाव और आप शोक की जगह निर्वासन ढूंढें, ऐसी गलती बिल्कुल नहीं करेंगे। शोक ही मूलतः स्थापित मत है करुण रस के स्थायी भाव का, लेकिन लेखक कैसा मानते हैं, इस बात को ध्यान में रखेंगे। दूसरा बिंदु है, प्रस्तुत निबंध में राम के माध्यम से आज के मनुष्य की निर्वासन की पीड़ा की अभिव्यक्ति हुई है। ये बात हम सभी अच्छी तरह से जान चुके हैं क्योंकि हम पूरे के पूरे निबंध को शब्द शब्द पढ़ चुके हैं। तो आज के मनुष्य की निर्वासन, निर्वासन की पीड़ा की अभिव्यक्ति राम के चरित्र के माध्यम से ये इसकी मूल विषय वस्तु है, इसको अपने ध्यान में रख लेंगे। दो बातें ध्यान में रखनी है, एक तो करुण रस की अभिव्यक्ति निर्वासन के रूप में हुई है, दूसरी आपको इस निबंध की जो विषय वस्तु है यदि एक पंक्ति में पूछा जाए तो राम के माध्यम से आज के मनुष्य के निर्वासन की पीड़ा की अभिव्यक्ति ही राघवा करुण रस निबंध की मूल विषय वस्तु है। तीसरा बिंदु, विभिन्न देशों में, अब लेखक क्योंकि निर्वासन के विषय में विस्तार से बता रहे हैं तो वे कहते हैं कि अलग-अलग देशों में निर्वासन पूरे विश्व में व्याप्त है। निर्वासन की जो पीड़ा है वो केवल किसी एक देश तक सीमित नहीं है बल्कि संपूर्ण विश्व में व्याप्त हो गई है। लेकिन फर्क क्या है? फर्क ये है कि अलग-अलग देशों में निर्वासन अलग-अलग रूपों में दिखाई देता है। अमेरिका में इसका रूप अलग है, यूरोप में अलग है, रूस में, चीन में अलग है और भारत में अलग है। लेकिन पीड़ा मूलतः एक है, भले ही स्वरूप अलग-अलग क्यों ना हो, भिन्न-भिन्न रूपों में दृष्टिगत होता है। अगला बिंदु है, आधुनिक संदर्भ में निर्वासन का अभिप्राय अपने परिवेश से कटकर स्वयं को अकेला अनुभव करना है। ये बिंदु भी ध्यान में रखेंगे कि निर्वासन का अभिप्राय क्या है, इस बात को भी हमें ध्यान में रखना है। सामान्यतः निर्वासन शब्द का अर्थ है अपने घर से बाहर किसी अन्य स्थान पर जाकर रहना, लेकिन आधुनिक साहित्य के संदर्भ में इसका अर्थ हुआ <clears throat> अपने परिवेश से कटकर अलग होकर रहना और अकेला, स्वयं को अकेला अनुभव करना। यानी निर्वास, आज के साहित्य के निर्वासन में दो बातें महत्वपूर्ण हैं, पहला परिवेश से कटना और दूसरा अकेलापन अनुभव करना। अगला बिंदु है, निर्वासन के साथ बौद्धिक अजनबीपन भोगने वाली, भोगने वाले दोहरी पीड़ा भोग रहे हैं। वो कह रहे हैं कि इस विश्व में ऐसे लोग हैं, दो तरह के लोग हैं, एक तो वे जो केवल निर्वासन की पीड़ा यानी अपने घर से विस्थापित होकर किसी अन्य स्थान पर रहने की पीड़ा भोग रहे हैं, लेकिन दूसरे वे हैं जो परिवेश से कट जाने के कारण न केवल निर्वासन की पीड़ा भोग रहे हैं बल्कि अजनबीपन की पीड़ा भी भोग रहे हैं। तो ऐसे मनुष्यों के लिए निर्वासन जो है वो कष्टदायक है, वो एक अभिशाप बनकर के सामने आया है, क्योंकि उनकी पीड़ा केवल निर्वासन की पीड़ा नहीं है बल्कि दोहरी पीड़ा है, दोहरी कष्टदायक स्थिति है, क्योंकि उसमें अजनबीपन भी शामिल है। अजनबीपन आप सभी समझ गए होंगे, परिवेश से कटना, स्व के प्रति तटस्थता का भाव विकसित होना, इस पीड़ा को दूर करने का एकमात्र उपाय बताया है लेखक ने, तो इस बात को आप ध्यान में रखेंगे। अगला बिंदु, लेखक के अनुसार राम और आज के मनुष्य की मूल स्थिति एक समान है। अब वो समानता क्या है, ये बिंदु भी आपको याद रखना है, क्योंकि दोनों अकारण निर्वासन की पीड़ा भोगने को विवश हैं, क्योंकि समानता सिर्फ एक ही बिंदु पर है, राम के निर्वासन की और आज के मनुष्य के निर्वासन की। और वो आधार क्या है, राम को भी अकारण वनवास की पीड़ा यानी निर्वासन की पीड़ा झेलनी पड़ी और आज का मनुष्य भी अकारण ही निर्वासन की पीड़ा को झेल रहा है। यानी ये अकारण पीड़ा का भागीदार बनना, ये समानता है राम की पीड़ा में और आज के मनुष्य की पीड़ा में। लेकिन फर्क क्या है? फर्क ये है कि निर्वासन के संदर्भ में उनकी प्रतिक्रिया भिन्न भिन्न है। किस तरीके से रिएक्ट करता है राम ने, किस तरीके से प्रतिक्रिया व्यक्त की कि वे परिवेश से अपने आप को जोड़ते हैं, स्व के प्रति तटस्थ होते हैं और अनासक्त भाव से लोक मंगल के लिए कार्यरत हो जाते हैं, यानी रचना धर्मिता को अपनाते हैं, रचनाशील हो जाते हैं, अपनी सृजनशीलता का परिचय देते हैं। यानी पीड़ा के दौर में सृजन के आनंद को अभिव्यक्त करते हैं। लेकिन आज का मनुष्य जो है वो क्योंकि परिवेश से जुड़ता नहीं, स्व के प्रति तटस्थ होता नहीं, तो ऐसी स्थिति में वो सृजन के रचनात्मकता की ओर मुड़ता नहीं, बल्कि आत्मक्षय करता है, अपनी चेतना, अपनी ऊर्जा का ह्रास करता है और कुंठित होता है। तो इसलिए प्रतिक्रिया अलग-अलग है। आज के मनुष्य की प्रतिक्रिया अलग है और राम की प्रतिक्रिया निर्वासन में अलग थी। अगला बिंदु, राम के निर्वासन की चरम अभिव्यक्ति सीता हरण के बाद और लंका अभियान के पूर्व बीच के समय में होती है। इस बात को भी ध्यान में रखेंगे दोस्तों कि चाहे वाल्मीकि रामायण हो, चाहे तुलसीदास जी की रामायण हो, रामचरितमानस हो, दोनों में ही राम के निर्वासन की जो चरम वेदना की अभिव्यक्ति है वो कौन सी स्थिति में हुई है? जब सीता जी का हरण हो जाता है और लंका अभियान से पहले का जो समय है, लंका अभियान में तो वे प्रतिबद्ध हो जाते हैं कि शत्रु को परास्त कर वैदेही को मुक्त कराना है, इस प्रकार का संकल्प उनमें आ जाता है, तब वो वेदना की स्थिति से ऊपर आ चुके हैं। लेकिन वेदना की चरम स्थिति कहाँ है? जब सीता जी का अपहरण हो जाता है और लंका अभियान का कोई मार्ग उन्हें सूझ नहीं रहा, तब उनके वेदना की चरम स्थिति होती है। इस बात को भी ध्यान में रखना है। निर्वासन की पीड़ा में वाल्मीकि के राम प्रकृति से तादात्म्य में स्थापित कर शांति प्राप्त करने का असफल प्रयत्न करते हैं। क्या ध्यान रखना है कि वाल्मीकि के राम में निर्वासन की पीड़ा में और तुलसीदास जी के राम में क्या फर्क है। वाल्मीकि के राम निर्वासन में प्रकृति से तादात्म्य स्थापित करने की का, का, को, की कोशिश तो करते हैं, प्रयत्न तो करते हैं ताकि उनका चित्त, उनकी उद्विग्नता शांत हो सके, लेकिन वह प्रयत्न में सफल नहीं होते, यानी उनकी पीड़ा कायम रहती है। लेकिन तुलसी के राम, और वे क्या करते हैं, असह्य पीड़ा भोगते हैं। क्यों? क्योंकि वाल्मीकि की स्थापना है कि लीला का जन्म ही पीड़ा भोगने के लिए होता है। लीला का जन्म पीड़ा भोगने के लिए क्यों होता है? क्योंकि जब भी कोई दिव्य शक्ति अवतार लेती है पृथ्वी पर, तो वो किसी न किसी महान उद्देश्य को लेकर ही पृथ्वी पर अवतरित होती है। और यही कारण है कि पीड़ा को जब तक वे भोगेंगे नहीं, तब तक वे उस महत्तर लक्ष्य, उस बृहत्तर लक्ष्य की प्राप्ति में सफलता प्राप्त नहीं कर सकेंगे। इसलिए वाल्मीकि ने यहाँ राम को उस संघर्ष में विजयी होते हुए नहीं दिखाया, बल्कि क्या दिखाया है, असहनीय पीड़ा भोगते हुए दिखाया है। आगे चलें।
अगला बिंदु, इसके विपरीत तुलसी के राम। अब तुलसी के राम की स्थिति क्या है? तुलसी के राम इस आत्म संघर्ष में विजयी होते हैं, यानी वे संघर्ष से ऊपर आते हैं, अपने चित्त को शांत, स्थिर और सबल बना लेते हैं। यही है शांत सौंदर्य बोध जिसकी चर्चा राम के संदर्भ में तुलसीदास जी ने की है। तो वे अपने चित्त को शांत करते हैं, स्थिर करते हैं और सबल यानी शक्ति संपन्न बनाते हैं, यानी अपनी ऊर्जा का क्षय नहीं होने देते, अपने आत्मक्षय से स्वयं को बचाते हैं, प्रकृति के साथ तादात्म्य स्थापित करते हैं और आत्म संघर्ष की स्थिति से ऊपर उठकर मानसिक शांति की अवस्था को प्राप्त कर लेते हैं। ये तुलसी के राम में और वाल्मीकि के राम में फर्क है। अगला बिंदु, निबंधकार कुबेरनाथ राय ने संकेत किया है कि आज का मनुष्य निर्वासन, आज के मनुष्य का निर्वासन इसी शांत सौंदर्य बोध से रहित है। शांत सौंदर्य बोध क्या है? जो तुलसी के राम के व्यक्तित्व में दिखाई देता है कि वे आत्मसंघर्ष में सफलता प्राप्त करते हैं, अपने चित्त को शांत करते हैं, स्थिर करते हैं, यानी अनुद्विग्न बनाते हैं, उद्विग्नता से ऊपर आते हैं और ऊर्जावान बनाते हैं, ऊर्जा से सराबोर करते हैं और फिर वे मानसिक शांति की अवस्था को प्राप्त करते हैं। और यही मानसिक शांति की अवस्था प्राप्त कर प्रकृति से तादात्म्य स्थापित करना, प्रकृति से अपना इतना अंतरंग संबंध स्थापित करना कि उसके सौंदर्य में डूबकर शरीर और मन दोनों रोमांच से भर उठे, वो उस स्थिति को प्राप्त करते हैं। जबकि यह एक ऐसा मानव मूल्य है जो मनुष्य के स्व को जीवन देने वाले तत्वों में से एक है। लेकिन राम तो शांत सौंदर्य बोध से युक्त है, लेकिन आज का मनुष्य निर्वासन की इसी शांत सौंदर्य बोध से रहित है। जो निर्वासन, निर्वासन के लिए, निर्वासन से ऊपर उठने के लिए जिस शांत सौंदर्य बोध की आवश्यकता है वो आज के मनुष्य के पास नहीं है। जबकि ये शांत सौंदर्य बोध ही वो मानव मूल्य है जो मनुष्य के स्व को ऊर्जा देता है, उसे आत्मक्षय और कुंठित होने से बचाता है। इसलिए आज का मनुष्य निर्वासन की पीड़ा भोग कर आंतरिक स्तर पर टूट रहा है, बिखराव के दौर से गुजर रहा है और बिखराव की स्थिति में दोस्तों पीड़ा और अधिक बढ़ जाती है। किंतु राम के साथ यह आत्मक्षय की स्थिति उत्पन्न ही नहीं हुई, क्योंकि वे प्रकृति से तादात्म्य स्थापित करते हैं, शांत सौंदर्य बोध से युक्त हैं, स्व के प्रति तटस्थ हैं। आगे चलें। अनासक्ति आत्मक्षय और कुंठा से राम की रक्षा करती है। अब क्यों आत्मक्षय के शिकार नहीं होते राम? इसलिए क्योंकि वे अनासक्त हैं, यानी स्व के प्रति तटस्थ हैं। दूसरी बात, आत्मक्षय और कुंठा से कौन रक्षा करता है? ये अनासक्ति। और अनासक्ति कैसे आती है? शांत सौंदर्य बोध के फलस्वरूप।
अगला बिंदु, अनासक्ति का अभिप्राय। अब एक बार फिर से दोहरा लेते हैं। अनासक्ति का अभिप्राय है कि स्व के प्रति तटस्थता का भाव। अनासक्ति के लिए एक शब्द, एक वाक्यांश ईशावास्योपनिषद का निबंधकार ने इस्तेमाल किया है और वो है पद्म पत्र में वाम्बसा। उसे भूलेंगे नहीं। जिस प्रकार सरोवर के जल में कमल का पत्ता लिप्त नहीं होता, डूबता नहीं है, उसके, उसको स्पर्श करता हुआ उसकी सतह पर तैरता है, उसी तरह से इस संसार के बीच अनासक्त भाव से सांसारिक विषय वासनाओं में बिना डूबे हमें अपना कार्य करना है। हमें संसार के बीच रहना है, यानी स्पर्श तो करना है, लेकिन डूबना नहीं है कि हमारा व्यक्तित्व ही नष्ट हो जाए। यदि कमल का पत्ता जल में डूबेगा तो गल जाएगा, नष्ट हो जाएगा। इसी तरह से हमको सांसारिक विषय वासनाओं में डूबना नहीं है, बल्कि उसके ऊपर तैर कर अपने लक्ष्य को सफलता से प्राप्त करना है। यही संदेश अनासक्ति का यहाँ पर दिया गया है। स्व के प्रति तटस्थता के भाव का अर्थ है अपने सुख दुख से बाहर निकलकर सामान्य जन जन के सुख दुख से, प्रकृति के आनंद से अपने आप को जोड़ना है और इस कदर जोड़ना है कि जो भी हमारे लक्ष्य प्राप्ति के मार्ग में रुकावट पैदा करे उसके प्रति हम तटस्थ भाव अपना लें, अनासक्त भाव अपना लें कि हमारे कदम लक्ष्य की ओर बढ़ते ही रहें, पीछे न हटने पाएं। आगे अनासक्ति के माध्यम से राम स्वयं को ऋतु चक्र के साथ एकाकार करते हैं। ऋतु चक्र वो सांसारिक नियम जो अदृश्य है, लेकिन जिसके कारण ये सृष्टि अपने नियमित अनुशासन के द्वारा संचालित होती रहती है। जैसे पृथ्वी निरंतर अपनी धुरी पर घूमती है, सूर्य पूर्व से पश्चिम में, पूर्व से उदित होता है, पश्चिम में डूबता है, वृक्ष फल देते हैं लेकिन स्वयं नहीं खाते, नदियां जल देती हैं लेकिन स्वयं उस जल का पान नहीं करती। वही भाव इसी ऋतु चक्र को नियमित करने का भाव, इसी ऋतुचक्र से एकाकार होने की प्रवृत्ति यदि मनुष्य अपनी चेतना में जागृत कर ले, अपने हृदय में जागृत कर ले, तो वो कभी आत्मक्षय और कुंठा का शिकार होगा ही नहीं। अगला बिंदु, राम के व्यक्तित्व में सहज प्रेम तो है पर आसक्ति नहीं है। वे सबसे प्रेम करते हैं, शबरी से भी प्रेम करते हैं, भीलों से, कोलों से, किरातों से, जितनी भी आदिवासी जातियां हैं वन में सबके प्रति, और चाहे वे पशु पक्षी हैं, जीव जंतु हैं या मनुष्य हैं, इसका भी कोई भेदभाव उनके हृदय में नहीं है। सभी के प्रति प्रेम करते हैं, लेकिन वे किसी के प्रेम में इतने नहीं डूबते कि उनके बृहत्तर लक्ष्य के रास्ते में वो प्रेम रुकावट बन सके। तो प्रेम तो है पर आसक्ति नहीं है, क्योंकि सहज प्रेम आत्मा का रस है, लेकिन आसक्ति आत्मा का बंधन है। आत्मा का बंधन क्यों कहा है? आत्मा का बंधन इसलिए कहा है दोस्तों, क्योंकि जब हम किसी भी व्यक्ति, किसी भी वस्तु, किसी भी स्थिति के प्रति आसक्त होते हैं तो हमारी प्रगति के मार्ग में ये आसक्ति रुकावट बनती है, इसलिए इसे आत्मा का बंधन कहा है। राम की यह अनासक्ति, अब ये अनासक्ति राम के व्यक्तित्व में किस रूप में दिखाई देती है? वे जो कर्म कर रहे हैं उसके प्रति भी अनासक्त हैं। जब व्यक्ति कर्म के प्रति अनासक्त हो गया तो कर्म फल के प्रति तो अनासक्त होगा ही, यानी कर्म के प्रति भी अनासक्ति है, तटस्थता का भाव है, और कर्म फल के प्रति भी अनासक्ति का भाव उनके हृदय में विद्यमान है। आगे चलें। लेखक ने राम के व्यक्तित्व के दो पक्षों की ओर संकेत किया है। प्रश्न पूछा जा सकता है, पहला पक्ष क्या है? मनुष्यता का पक्ष, जहां वे शील और करुणा का भंडार हैं, यानी मनुष्यता के पक्ष में उनके व्यक्तित्व की विशेषता क्या है? शील और करुणा, इस बात को भी ध्यान में रखना है। दूसरा पक्ष है ईश्वरीयता का पक्ष, जहां वे ईश्वरीयता के पक्ष की विशेषता क्या है? स्व के प्रति तटस्थता और अनासक्ति। इन, इस बिंदु को बहुत ध्यान में रखना है। क्यों? क्योंकि ये वो बिंदु है जिस पर संभावना है कि प्रश्न पूछा जाए। तो दो पक्ष हैं राम के व्यक्तित्व के, एक मनुष्यता का पक्ष, शील और करुणा इस मनुष्यता के पक्ष के की प्रमुख विशेषताएं हैं, और दूसरा है ईश्वरीयता का पक्ष जिसकी विशेषताएं हैं स्व के प्रति तटस्थता और अनासक्ति। और इसके कारण वे क्या करते हैं? स्वयं को रित चक्र के साथ एकाकार कर लेते हैं, बृहत्तर लक्ष्यों से जुड़ जाते हैं, संबंध स्थापित कर लेते हैं और पीड़ा का अनुभव नहीं करते। अगला बिंदु, राम की प्रतिबद्धता रित चक्र के प्रति है और स्व के दायरे में कैद होने के कारण आज के मनुष्य की प्रतिबद्धता किसी के लिए नहीं। ये एक बहुत जबरदस्त अंतर है आज के मनुष्य की निर्वासन की पीड़ा में और श्री राम के निर्वासन की पीड़ा में, क्योंकि श्री राम का की प्रतिबद्धता यानी उनके व्यक्तित्व का केंद्र क्या है? उनके व्यक्तित्व का केंद्र है रित चक्र के प्रति प्रतिबद्धता। प्रत्येक व्यक्ति को दोस्तों हम साथ चलिए मान लिया कि श्री राम तो ईश्वर हैं, भगवान हैं, लेकिन हम मनुष्य हैं, लेकिन हम मनुष्य होकर भी प्रत्येक मनुष्य को अपने व्यक्तित्व का एक केंद्र स्थिर करना ही पड़ता है। अगर हमारे व्यक्तित्व का केंद्र नहीं होगा तो हमारा व्यक्तित्व संतुलित होकर के अपने लक्ष्य की ओर उन्मुख नहीं हो सकेगा, उस मार्ग पर आगे नहीं बढ़ सकेगा। इसलिए जरूरी है कि प्रतिबद्धता हो, लेकिन दुर्भाग्य क्या है, विडंबना क्या है? विडंबना यह है कि आज का मनुष्य क्योंकि स्व के दायरे में केंद्रित है तो उसका स्व ही उसकी प्रतिबद्धता है, और स्व की प्रतिबद्धता आत्मक्षय और कुंठा को जन्म देती है, रचनात्मकता को कुंठित कर देती है, नष्ट कर देती है, समाप्त कर देती है। इसलिए जरूरी है कि स्व के दायरे से बाहर निकलकर आज का मनुष्य परिवेश के प्रति प्रतिबद्ध हो, इस संपूर्ण सृष्टि के प्रति प्रतिबद्ध हो। अन्य, चलिए सृष्टि के प्रति प्रतिबद्धता तो छोड़ दीजिए, लेकिन अन्य मनुष्यों के प्रति प्रतिबद्ध हो कि मेरे अंदर जो भी सामर्थ्य है उसके द्वारा मैं अगर किसी के लिए कुछ भी कर पाऊं तो ये अपने व्यक्तित्व का की प्रतिबद्धता बना लें, इसको अपने व्यक्तित्व का केंद्र बना लें, तो हमारी जीवन में आत्मक्षय और कुंठा रहेगी ही नहीं, आनंद ही आनंद, और फिर हमें कोई लक्ष्य प्राप्त करने से नहीं रोक सकता, क्योंकि आनंद लक्ष्य प्राप्ति के पथ को प्रशस्त करता है, क्योंकि आनंद से हमारी ऊर्जा दुगनी चौगुनी होती है। आगे चलते हैं।
इस भिन्नता के कारण ही निर्वासन में भी राम को अजनबीपन की पीड़ा नहीं सताती, पर आज का मनुष्य निर्वासन के साथ अजनबीपन की पीड़ा को भी भोगता है, इसलिए आत्मक्षय करता है और उसकी रचना, आत्मक्षय का सबसे बड़ा परिणाम क्या सामने आता है? रचनात्मकता कुंठित हो जाती है। प्रत्येक व्यक्ति को प्रकृति एक ऐसी रचनात्मक क्रिया देती है जिसके कारण वो अपने व्यक्तित्व के बहुत सारी दिशाओं को अभिव्यक्त कर सकता है। लेकिन यदि हम उस रचनात्मकता को विकसित नहीं करते, अभिव्यक्त नहीं करते, तो वो रचनात्मकता कुंठित होकर हमारे व्यक्तित्व में ही विलीन हो जाती है, यानी अपने आप को अभिव्यक्त नहीं कर पाती। तो ऐसी स्थिति में यदि हम परिवेश के प्रति प्रतिबद्धता रखेंगे, अपने स्व के दायरे से बाहर निकलेंगे, तो हमारी जो रचनात्मकता जो छिपी हुई है, जिसे कई बार हम भी नहीं जानते, बहुत सारे लोग हैं जिनमें कला है, क्षमता है, रचनात्मकता है, लेकिन वे परिचित ही नहीं, तो वे अपनी उस रचनात्मकता से परिचित हो पाएंगे और कुंठित होने से बच जाएंगे। अगला बिंदु, लेखक का संकेत है कि निर्वासन या अकेलापन मूलतः अभिशाप की स्थिति नहीं है। क्यों नहीं है अभिशाप की स्थिति निर्वासन और अकेलापन? क्योंकि अकेले की कोई भी व्यक्ति जब सृजन कर्म करता है तो सृजन कर्म के लिए एकांत की आवश्यकता होती है, क्योंकि उसे अपने सृजन के साथ तादात्म्य स्थापित करना पड़ता है, एकाग्र होना पड़ता है। और अगर वो भीड़ में रहेगा, अकेलापन उसके पास नहीं है, तो वो एकाग्रचित होकर सृजन का कार्य, रचनात्मक रचनात्मक कार्य नहीं कर पाएगा। तो इसलिए लेखक ने कहा है कि निर्वासन या अकेलापन मूलतः अभिशाप की स्थिति नहीं है, लेकिन यदि इसमें अजनबीपन आकर जुड़ जाए, क्योंकि अजनबीपन के जुड़ते ही व्यक्ति स्व के दायरे में कैद हो जाता है, रचनात्मकता कुंठित हो जाती है, परिवेश के प्रति प्रतिबद्धता रहती ही नहीं, तो ऐसी स्थिति में रचनाधर्मिता भी कुंठित हो जाती है। तो जब अजनबीपन जुड़ता है तब ये अभिशाप बन जाता है। अगला बिंदु, यहाँ लेखक ने विश्व से, मनुष्य से, सौंदर्य से, अपने आप से मनुष्य के कटने को अजनबीपन माना है। अब इस निबंध के अनुसार अजनबीपन क्या है? विश्व से अलगाव, मनुष्य से अलगाव, सौंदर्य से अलगाव यानी प्रकृति से, परिवेश से अलगाव, स्वयं से अल, अल, अलगाव यानी अपने आप को, क्योंकि हम जब किसी और के प्रति प्रतिबद्ध ही नहीं होंगे तो हमारे अंदर जो छिपी हुई प्रतिभा है वो भी सामने नहीं आएगी, अपने ही दायरे में कैद रहकर, क्योंकि कसौटी तो हमें परिवेश में ही मिलेगी ना, अपनी रचना प्रक्रिया को अभिव्यक्त करने के लिए कि हमारी रचनात्मकता का मूल्यांकन किस प्रकार होगा वो परिवेश ही करेगा, और जब तक हम परिवेश से जुड़ेंगे नहीं तब तक हमारी रचनात्मकता अभिव्यक्त होगी नहीं। आगे चलें।
लेखक के अनुसार राम का जीवन एक ट्रेजेडी, ट्रेजेडी यानी दुख भरी घटना, क्योंकि किसी भी महासत्य की स्थापना के लिए ट्रेजेडी आवश्यक होती है। लेखक ये मानते हैं कि अगर किसी महान जीवन मूल्य, मानव मूल्य की स्थापना करनी है तो बिना कष्ट पाए, बिना संघर्ष के ये जीवन मूल्य, ये महान मानव मूल्य स्थापित किया ही नहीं जा सकता। इसीलिए क्योंकि राम का अवतरण इस पृथ्वी पर एक महासत्य, एक जीवन मूल्य, एक मानव मूल्य की स्थापना के लिए हुआ था, यही कारण है कि उनका जीवन ट्रेजेडी है, यानी दुख से भरा हुआ है, क्योंकि यह महासत्य विश्व के लिए मंगलकारी होता है। संघर्ष क्यों जरूरी होता है किसी भी महासत्य की स्थापना के लिए? क्योंकि वो व्यक्ति वो संघर्ष केवल अपने व्यक्तित्व के लिए नहीं करता, अपनी सुरक्षा के लिए नहीं करता, बल्कि संपूर्ण विश्व के कल्याण के लिए करता है। अगला बिंदु, वरण का पथ। बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्तियां हैं ये। वरण का पथ यानी चुनाव, जिस पथ पर चलने का चुनाव हम खुद करते हैं, वरण का पथ, रचना का पथ, उस मार्ग में रचना धर्मिता हमारी जागृत होती है। रचना का पथ, सृष्टि सृजन का पथ यानी निर्माण का पथ, सत्य का पथ, महिमा का पथ सदा निर्जन निसंग होता है। निर्जन का मतलब है कोई भी जन, कोई भी मनुष्य हमारे साथ नहीं होता। निसंग यानी अनासक्त होकर आगे बढ़ने पर ही मिलता है। अनासक्ति बहुत जरूरी है, स्व के प्रति तटस्थता बहुत जरूरी है। उस पर नायक अकेले चलता है। नायक कौन है? जिसने भी, नायक केवल राम नहीं है, नायक केवल महापुरुष नहीं होते, अपने जीवन के आप सब, हम सब नायक हैं, क्योंकि हम सब अपने लक्ष्य के लिए उपयुक्त मार्ग का चयन करते हैं और हम सबको उस मार्ग पर अकेले ही चलना पड़ता है, क्योंकि एकाग्रता लक्ष्य प्राप्ति का की पहली शर्त है। तो उस पर नायक अकेले चलता है। साथ साथ अदृश्य रूप में क्या चलता है? ऋत चक्र उसका सहचर होता है, क्योंकि यदि वो स्व से के कोटर में कैद नहीं है, यदि वो परिवेश से जुड़ा हुआ है, यदि उसने प्रकृति के पास साथ तादात्म्य स्थापित कर लिया है, परिवेश के प्रति सतर्कता उसके व्यक्तित्व में है, तो ऋत चक्र तो उसका साथी बनेगा ही। यही इस निबंध की आधार भूमि है। जो भी विषय वस्तु यहाँ अभिव्यक्त की गई है, उस ये पंक्तियां उसका सारांश है, ये मान लीजिए आप। तो इन पंक्तियों को कंठस्थ कर लेंगे, अच्छी तरह समझ लेंगे। अब बात आती है इस निबंध पर आधारित महत्वपूर्ण प्रश्नों की। तो सबसे पहला प्रश्न है दोस्तों, कुबेरनाथ राय किस प्रकार के निबंधकार हैं? ऑप्शंस हैं विचारात्मक निबंधकार, हास्य व्यंग्यात्मक निबंधकार, ललित निबंधकार या ऐतिहासिक निबंधकार। तो सी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। इसकी चर्चा तो हम पिछले सत्रों में न जाने कितनी बार कर चुके हैं। तो कुबेरनाथ राय ललित निबंधकार हैं, क्योंकि वे ललित निबंध त्रयी के एक सदस्य भी हैं। किस किस के साथ, कौन कौन है? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी और विद्यानिवास मिश्र के साथ तीसरे जो ललित निबंधकार हैं वो हैं श्री कुबेरनाथ राय। तो आंसर हमारा इस प्रश्न का होगा सी। अगला प्रश्न, कुबेरनाथ राय का पहला प्रकाशित निबंध संग्रह है रस आखेटक, प्रिया नीलकंठी, गंधमादन या निषाद बांसुरी। तो हम पढ़ चुके हैं दोस्तों, प्रिया नीलकंठी उनका पहला निबंध संग्रह है जो प्रकाशित हुआ था उन्नीस सौ अड़सठ में, और कहीं-कहीं इसका प्रकाशन वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर भी मिलता है, लेकिन इसी को प्रामाणिक मानिए क्योंकि गद्य कोश में भी यही तिथि दे रखी है। तो हमारा इस प्रश्न का सही उत्तर होगा बी। हाँ, एक बात और ध्यान में रखेंगे, यदि अड़सठ का विकल्प ही ना हो प्रश्न पत्र में तो आप उनहत्तर को चिन्हित कर सकते हैं। इसीलिए मैं दो सन जो बिल्कुल विवाद की स्थिति में हो मैं आपको बता दिया करती हूं, क्योंकि अड़सठ और उनहत्तर एक साथ आने वाला नहीं है। आगे चलें। राघवा करुणो रसा निबंध कुबेरनाथ राय के किस निबंध संग्रह में संकलित है? ऑप्शंस हैं गंधमादन, निषाद बांसुरी, रस आखेटक और पर्ण मुकुट। तो दोस्तों ये निबंध गंधमादन नामक उनके निबंध संग्रह में संकलित है और गंधमादन का प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ बहत्तर। तो आंसर हमारा हुआ ए। अगला प्रश्न, कुबेरनाथ राय को उनकी प्रथम कृति प्रिया नीलकंठी पर कौन सा सम्मान प्राप्त हुआ? ऑप्शंस हैं मंगला प्रसाद पारितोषिक, ज्ञानपीठ पुरस्कार, साहित्य अकादमी पुरस्कार, आचार्य रामचंद्र शुक्ल सम्मान। तो दोस्तों इस प्रिया नीलकंठी कृति जो उन्नीस सौ अड़सठ में प्रकाशित हुई उस पर श्री कुबेरनाथ राय को आचार्य रामचंद्र शुक्ल सम्मान मिला और ये सम्मान मिलने का उनका वर्ष है उन्नीस सौ इकहत्तर, यानी उत्तर हमारा होगा डी। अगला प्रश्न, कुबेरनाथ राय ने नए साहित्य में करुण रस की स्थिति किस रूप में मानी है? ऑप्शंस जीवन के जीवन मूल्य के रूप में, बी मानवीय संवेदना के रूप में, सी हिंसा के रूप में या डी निर्वासन के रूप में। तो आपके लिए अब ये प्रश्न, क्योंकि निबंध हम बहुत गहराई से पढ़ चुके हैं दोस्तों, तो इसका उत्तर बहुत आसान है। डी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है, क्योंकि कुबेरनाथ राय ने नए साहित्य में करुण रस की स्थिति निर्वासन के रूप में मानी है और यहीं से इस निबंध की शुरुआत होती है। अभी थोड़ी देर पहले ही हमने चर्चा की थी, तो इस प्रश्न का उत्तर होगा डी। अगला प्रश्न, कारण विभिन्न है, वस्तु स्थितियां विभिन्न हैं, पर शाप एक ही है जो सबके शीश पर प्रेत की तरह मंडरा रहा है। पंक्ति में लेखक ने किस शाप की ओर संकेत किया है? बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्ति है निबंध की। ऑप्शंस है निर्वासन का शाप, अज्ञानता का शाप, जीवन की विसंगतियों को झेलने का शाप या स्वार्थ का शाप। तो दोस्तों सीधी सी बात है, ए विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। यहाँ जिस शाप की बात की जा रही है वो है निर्वासन का शाप। तो आंसर होगा हमारा ए।
अगला प्रश्न, राम के निर्वासन और नए मनुष्य के निर्वासन में लेखक ने क्या समानता बताई है? बिल्कुल कंठस्थ कर लेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु है, प्रश्न परीक्षा में पूछा जा सकता है। विकल्प है, दोनों विषम परिस्थितियों के शिकार थे। बी, दोनों को आंतरिक विखंडन के कारण निर्वासन झेलना पड़ा। सी, दोनों पर निर्वासन अकारण थोपा गया। डी, दोनों ने निर्वासन को उच्चतम लक्ष्य की प्राप्ति का माध्यम बनाया। तो सी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है, क्योंकि राम के निर्वासन और नए मनुष्य के निर्वासन में एक ही समानता है कि दोनों अकारण ही निर्वासन के शिकार हुए, निर्वासन की पीड़ा को झेलने के लिए विवश हुए। तो आंसर होगा सी। अगला प्रश्न, लेखक ने सीता हरण के बाद की राम की कातरता के मूल में विद्यमान दुख को किस प्रकार का दुख बताया है? ध्यान देंगे, लेखक ने सीता हरण के बाद यानी जब सीता जी का हरण हो जाता है उसके बाद राम की कातरता यानी व्याकुलता के मूल में जो दुख विद्यमान है उसे किस प्रकार का दुख बताया है? ऑप्शंस हैं काम व्यथा का दुख, असमर्थता के भाव से उत्पन्न दुख कि वो कुछ नहीं कर पा रहे और सीता जी का हरण हो गया और अपनी पत्नी के उद्धार के लिए वे कुछ नहीं कर पा रहे, क्या इस प्रकार का दुख है? शत्रु के शक्ति संपन्न होने का दुख, क्योंकि उन्हें पता चल चुका है कि रावण उनका शत्रु है, वही सीता जी को हर कर ले गया है और वो बहुत शक्ति संपन्न है और वे वन में हैं, उनके पास कोई शक्ति संपन्न सेना नहीं है। शक्ति संपन्न क्या, कैसी भी सेना, कैसा भी सैनिक उनके साथ नहीं है। तो क्या इसका दुख है शत्रु के शक्ति संपन्न होने का दुख या फिर पवित्रता और सौंदर्य के आहत होने का विश्वव्यापी दुख? तो दोस्तों डी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। पवित्र, ये सब था उनके मन में, शत्रु के शक्ति संपन्न था, इस बात की थोड़ी सी पीड़ा थी, असमर्थता थोड़ी सी पीड़ा थी, प्रेम की पीड़ा थोड़ी सी थी, ये सब थोड़े थोड़े थे, लेकिन मूल वेदना क्या थी, मूल पीड़ा क्या थी? वो मूल पीड़ा थी क्योंकि उन्होंने अपने आप को ऋतुचक्र के साथ एकाकार कर लिया था, स्व के प्रति तटस्थ थे, तो अपनी निजी पीड़ाएं ये सब उनके लिए महत्व रखती ही नहीं थी। वे तो बृहत्तर लक्ष्य की प्राप्ति के लिए, लोक मंगल से सृष्टि के कल्याण के लिए, ऋतु चक्र के संतुलन के लिए प्रतिबद्ध थे। इसलिए पवित्रता और सौंदर्य के आहत होने का विश्वव्यापी दुख उन्हें था। अब ये पवित्रता और सौंदर्य का विश्वव्यापी दुख क्या है? क्योंकि सीता यहाँ पर केवल सीता या श्री राम की पत्नी नहीं है, बल्कि वो एक सती नारी के पवित्र रूप की प्रतीक हैं, एक सौंदर्य की प्रतीक हैं। तो पवित्रता और सौंदर्य की प्रतीक यानी सृष्टि में जितना भी कुछ पवित्र है और सौंदर्य है वो उसकी प्रतीक हैं। इसलिए जब पवित्रता और सौंदर्य सीता जी के रूप में आहत होता है तो उन्हें लगता है कि ये तो सृष्टि का दुख है, विश्वव्यापी दुख है। इसलिए ऋतु चक्र के असंतुलित होने पर उसका संतुलन करना जरूरी है। निजी वेदना से उबरने के लिए नहीं बल्कि सृष्टि के कल्याण के लिए ये जरूरी है। इसलिए इसको किस प्रकार का दुख बताया है लेखक ने? पवित्रता और सौंदर्य के आहत होने का विश्वव्यापी दुख। आंसर होगा हमारा बी।
अगला प्रश्न, राघवा करुणो रसा निबंध में लेखक ने राम को किसका प्रतीक बताया है? मानवीय यथार्थ का, ईश्वरीय गुणों का, का कर लीजिए इसको, मनुष्य के अतिमा परक यथार्थ की महिमा का और अलौकिकता का। तो सी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। मनुष्य के अतिमा परक यथार्थ की महिमा का प्रतीक बताया है लेखक ने श्री राम को। अब ये अतिमा परक यथार्थ क्यों बताया है, इसको एक बार फिर से दोहरा देते हैं। अभी अभी हमने चर्चा की दोस्तों कि राम के व्यक्तित्व के दो पहलू हैं, एक मनुष्यता का पहलू और एक ईश्वर होने का पहलू। तो क्योंकि उनमें ईश्वरीय गुणों का भी, वे सामान्य मनुष्य की तरह पीड़ित होते हैं, लेकिन बहुत जल्दी अपने उस संघर्ष, अपनी उस पीड़ा से ऊपर उठकर और संपूर्ण सृष्टि के साथ, संपूर्ण सृष्टि के स्वरूप के साथ अपने आप को एकाकार कर लेते हैं, जो कि एक सामान्य मानव के लिए संभव नहीं है, क्योंकि ये उनका ईश्वरीय गुण है। तो इसलिए मनुष्य के अतिमा परक यथार्थ की महिमा का प्रतीक लेखक ने उन्हें बताया है। तो आंसर हुआ हमारा सी। अगला प्रश्न, कुबेरनाथ राय के अनुसार नए मनुष्य के निर्वासन में किसके अमृत स्पर्श का अभाव है? प्रेम के स्पर्श का, शांत सौंदर्य बोध के स्पर्श का, आत्मीयता का या सुरक्षा का? तो ये तो आपके लिए बहुत सरल सवाल हो चुका है क्योंकि बी ऑप्शन सही है। शांत सौंदर्य बोध के अमृत स्पर्श का अभाव है नए मनुष्य के निर्वासन में, क्योंकि वो ऋतुचक्र के साथ अपना तादाद में स्थापित नहीं करता, क्योंकि वो स्व की कोटर में कैद है, इसलिए आत्मक्षय और कुंठा का शिकार है। यदि शांत सौंदर्य बोध के का स्पर्श होता उसके पास, तो निश्चित रूप से वो स्व की कोटर से बाहर निकलता और प्रकृति, परिवेश और सृष्टि और ऋतुचक्र इन सब के साथ अपनी तादाद में ता स्थापित करता। तो उत्तर क्या होगा? उत्तर होगा बी। अगला प्रश्न, निर्वासन की स्थिति में राम आत्मक्षय और कुंठा का शिकार क्यों नहीं होते? ए, अलौकिक व्यक्तित्व के कारण, बी, स्व के प्रति तटस्थता के कारण, सी, सीता के प्रति अलौकिक प्रेम के कारण या शांत स्वभाव के कारण। तो जाहिर सी बात है दोस्तों, बी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। आत्मक्षय और कुंठा के शिकार इसलिए नहीं होते क्योंकि वे स्व के प्रति तटस्थ हैं, अपनी स्वयं के सुख दुख उन्हें प्रभावित ही नहीं करते, वे ऋतुचक्र के साथ अपने आप को एकाकार कर चुके हैं, इसलिए आत्मक्षय और कुंठा के शिकार नहीं है। दूसरी बात, शांत सौंदर्य बोध के अमृत स्पर्श उनके पास है। तो आंसर होगा हमारा बी। अगला प्रश्न, स्व के प्रति तटस्थता का क्या अर्थ है? स्व के दायरे में कैद होना, स्व के दायरे से मुक्त होना, अनासक्त होना या तपस्वी होना। तो स्व के प्रति तटस्थता का अर्थ क्या हुआ? अनासक्त होना। तो सी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है, आंसर होगा सी। अगला प्रश्न, लेखक के अनुसार राम के मानवीय रूप के पहलू कौन से हैं? शील एवं करुणा, सौंदर्य एवं प्रेम, त्याग एवं कर्मशीलता, वचन पालन एवं लोक संग्रह। तो ए विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है, इसकी चर्चा अभी हम कर चुके हैं। तो आंसर होगा हमारा ए। जहाँ मनुष्य, जहाँ श्री राम मनुष्य के रूप में प्रस्तुत होते हैं, वहाँ उनके गुण कौन से हैं? शील और करुणा नामक उनके जो गुण हैं, उनके व्यक्तित्व का ये पक्ष उभर करके सामने आता है। अगला बिंदु, राम के व्यक्तित्व का ईश्वरीयता मुखी गुण कौन सा है? ये दोनों प्रश्न कंठस्थ कर लेंगे आप। मैं पहले भी कह चुकी हूं कि जो जो मुख्य बिंदु यहाँ इस निबंध के बताए गए हैं उन पर अपनी पकड़ मजबूत कर लेंगे। ऑप्शंस हैं अनासक्ति, अलौकिकता, सहृदयता या जन जन के प्रति प्रेम। तो ईश्वरीयता मुखी गुण क्या है? अनासक्ति यानी स्व के प्रति तटस्थता। तो आंसर होगा हमारा ए। अगले प्रश्न पर आते हैं। आज के मनुष्य को निबंधकार ने धुरीहीन क्यों कहा है? संवेदनाहीन, संवेदनहीनता के कारण, बी आसक्ति के कारण, सी निर्वासन के कारण और डी स्व की कोटर में बंद होने के कारण। तो डी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। धुरीहीन क्यों है? क्योंकि मनुष्य की प्रतिबद्धता, प्रतिबद्धता आज के मनुष्य की अपने अतिरिक्त, अपने स्व के अतिरिक्त किसी अन्य के प्रति है ही नहीं। और किसी भी व्यक्ति को विकास के मार्ग पर आगे बढ़ने के लिए, रचनाशील होने के लिए, अपने गुणों को अभिव्यक्त करने के लिए किसी न किसी के प्रति प्रतिबद्ध होना पड़ता है। लेकिन मनुष्य धुरीहीन है क्योंकि उसके व्यक्तित्व का कोई केंद्र है ही नहीं। और क्यों नहीं है व्यक्तित्व का केंद्र? क्योंकि वो स्व की कोटर में बंद है। तो आंसर होगा हमारा डी। अगला प्रश्न, लेखक ने अकेलेपन को शाप की स्थिति कब माना है? जब मनुष्य लक्ष्य से भटक जाए, जब उसके अकेलेपन में अजनबीपन जुड़ जाए, जब वह अहंकारी हो जाए, जब वह कर्म न करे। तो बी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। लेखक ने लिखा है कि जब व्यक्ति के अकेलेपन में अजनबीपन जुड़ जाता है तो वो दोहरा शाप बन जाता है। तो आंसर होगा इस प्रश्न का बी। अगला प्रश्न, वर्ण का पथ, रचना का पथ, सृष्टि का पथ, सत्य का पथ, महिमा का पथ सदा निर्जन निस्संग होता है। पंक्ति में निहित अर्थ है बृहत्तर लक्ष्य की प्राप्ति के पथ पर मनुष्य को अकेले ही चलना पड़ता था, चलना पड़ता है होगा ये। भीड़ में रहकर मनुष्य अपना लक्ष्य प्राप्त नहीं कर पाता। अकेले सुनसान रास्ते ही व्यक्ति को जीवन में आगे ले जाते हैं। व्यक्ति कर्मफल के प्रति अनासक्त रहकर ही लक्ष्य प्राप्त कर सकता है। तो दोस्तों देखिए, ए और डी दोनों मिलते जुलते हैं, लेकिन यहाँ पर लक्ष्य प्राप्ति के लिए मनुष्य को अकेले ही चलना पड़ता है। एक ही बिंदु पर यहाँ अपना ध्यान केंद्रित किया गया है इस वाक्य में, लेकिन डी में व्यक्ति की अनासक्ति भी है और एकाकीपन भी है। तो डी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। इस तरह के प्रश्न परीक्षा में कई बार विद्यार्थियों को भ्रमित करने के लिए पूछे जाते हैं दोस्तों, तो आप उन पर गहराई से चिंतन किए बिना उनका उत्तर चिन्हित न करें। अगले प्रश्न पर आते हैं।
राघवा करुणो रसा निबंध की विषय वस्तु किससे संबंधित है? श्री राम के जीवन से, श्री राम की पीड़ा से, आधुनिक मनुष्य के जीवन से, निर्वासन की समस्या से। देखिए चारों विकल्प सही हैं, क्योंकि श्री राम के जीवन से भी संबंधित है, राम की पीड़ा से भी संबंधित है, आधुनिक मनुष्य के जीवन से भी संबंधित है और निर्वासन की समस्या से भी संबंधित है। चारों विकल्प सही हैं, लेकिन सबसे सही विकल्प कौन सा है, वही हमारा उत्तर है। सबसे सही विकल्प है कि शुरुआत निर्वासन की समस्या से होती है और अंत भी निर्वासन की समस्या पर ही होता है, यानी डी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। तो आंसर होगा हमारा डी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित रचनाओं और रचनाकारों को सुमेलित कीजिए। RPSC FIRSTGRADE 2018 में यह प्रश्न पूछा गया। साहित्य जनसमूह के हृदय का विकास है, मेरे राम का मुकुट भीग रहा है, प्रिया नीलकंठी, नाखून क्यों बढ़ते हैं। कुछ निबंध तो इसमें से आपके पाठ्यक्रम में है, तो ये बहुत ही सरल है आपके लिए। साहित्य जनसमूह के हृदय का विकास है, ये निबंध दोस्तों बालकृष्ण भट्ट का है। मेरे राम का मुकुट भीग रहा है पढ़ चुके हैं हम, विद्यानिवास मिश्र का है। प्रिया नीलकंठी संकलन है निबंधों का, कुबेरनाथ राय का है। और नाखून क्यों बढ़ते हैं पढ़ चुके हैं हम, हजारी प्रसाद द्विवेदी का है। यानी उत्तर कौन सा हुआ? दूसरा, पहला, चौथा और तीसरा। दूसरा, पहला, चौथा और तीसरा। चलिए कूट देखते हैं। दूसरा, पहला, चौथा और तीसरा, यानी सी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। आंसर होगा हमारा सी। अगला प्रश्न, राम मनुष्य हैं पर मनुष्यता का वर्ण उन्होंने उसी सीमा तक किया है जहां डैश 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 रेखांकित अंश भी आ रहा है परीक्षा में है। कुबेर कुबेरनाथ राय के राघवा करुणो रसा के आधार पर राम के संबंध में रिक्त स्थान हेतु उपयुक्त विकल्प है। RPSC Assistant Professor 2020 में यह प्रश्न पूछा गया। यानी दोस्तों आपको निबंधों पर कितनी पकड़ मजबूत करने की जरूरत है ये ध्यान देंगे तो मूल पाठ को, मूल निबंध को कई बार दोहराइए, एक एक शब्द को पकड़कर समझने की कोशिश कीजिए ताकि आप हर प्रश्न का सही उत्तर दे सकें। तो अब ऑप्शंस दिए गए हैं, शील और करुणा का संबंध, कर्म के प्रति निरासक्ति, स्व का अन्वेषण, अनासक्ति और तटस्थता। तो दोस्तों इस, इस पंक्ति को भी हम पढ़ चुके हैं। राम मनुष्य है पर मनुष्यता का वर्ण उन्होंने उसी सीमा तक किया है जहां तक शील और करुणा का संबंध है, क्योंकि मनुष्य का मान, उनके मानवीय पक्ष के कौन से गुण हैं? शील और करुणा। तो आंसर हमारा होगा ए। अगला प्रश्न, कुबेरनाथ राय के निबंध संग्रह हैं। यूजीसी नेट 2020-21 में ये प्रश्न आया, यानी दो बार ये पूछा गया है। बेहया का जंगल, कामधेनु, आगम की नाव और दूसरी सतह। तो दोस्तों बेहया का जंगल तो कुबेरनाथ राय का निबंध संग्रह नहीं है, ये है कृष्ण बिहारी मिश्र का निबंध संग्रह।
कामधेनु कुबेरनाथ राय का है, आगम की नाव कुबेरनाथ राय का है। दूसरी सतह शरद जोशी नामक एक व्यंग्यकार हैं, उनका निबंध संग्रह है, यानी बी और सी कुबेरनाथ राय के निबंध संग्रह है। चलिए कूट देखते हैं। बी और सी, यानी बी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है, आंसर होगा बी। अगला प्रश्न, कुबेरनाथ राय के निबंध संग्रहों का प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अनुक्रम है। यूजीसी नेट 2017 में प्रश्न पूछा गया। ये ध्यान देना है आपको कि यूजीसी नेट में अक्सर इस तरह के क्रम वाले प्रश्न पूछे जाते हैं। तो विकल्प हैं कामधेनु, मराल, आगम की नाव, गंधमादन। बी गंधमादन, कामधेनु, मराल, आगम की नाव, मराल, आगम की नाव, गंधमादन और कामधेनु, और डी है आगम की नाव, गंधमादन, कामधेनु और मराल। तो दोस्तों इनमें से बी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। गंधमादन का प्रकाशन वर्ष हम पढ़ चुके हैं 1972, कामधेनु का 1980, मराल उन्नीस सौ तिरानवे और आगम की नाव 2002। तो क्रम बिल्कुल सही इस विकल्प में दिया गया है, तो आंसर होगा बी। दोस्तों ये हुआ हमारा आज का सत्र जिसमें हमने कुबेरनाथ राय के निबंध, ललित निबंध मैं कहूंगी, पर बात की। राघवः करुणो रस है और उसके 22 प्रश्नों की चर्चा की। उम्मीद करती हूं कि अब इस निबंध की विषय वस्तु आपके लिए जटिल नहीं रही होगी, सब कुछ बहुत सहज हो गया होगा, निबंध की विषय वस्तु आपके लिए बोधगम्य हो गई होगी। तो अगले सत्र के इंतजार में रहिए और बार-बार कम से कम तीन-तीन, चार-चार बार प्रत्येक निबंध को पढ़िए जरूर, उसे समझने का प्रयत्न कीजिए। अगले सत्र की प्रतीक्षा में रहिए। नमस्कार।